दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हैं अपना यूटूब चैनल बी योर मनी मनेजर दोस्तो नौलेज इज मनी इनफोर्मेशन इज मनी यानि जानकारी ही पैसा है ज्यान ही पैसा है आप पूछेंगे कि किसकी जानकारी और किसका ग्यान तो पैसा से पैसा कमाने की जानकारी पैसा से पैसा कमाने का ग्यान वो चाहे शेयर बाजार हो प्रोपर्टी बाजार हो या फिर कमोडिटी बाजार हो जानकार और जागरुक निवेसक ही पैसा लगा करके ज्यादा पैसे कमाते हैं तो चलिए बात करते हैं शेयर बाजार की शेयर बाजार यानि जहां शेयरों की खरीद बिखरी करके निवेसक पैसा से पैसा कमाते हैं लेकिन इसमें काफी जोखिम होता है और हर किसी के लिए शेयर बाजार को समझना आसान नहीं होता है इसलिए जब आप शेयर बा जानकारे में खुद से जानकारी हासिल करके फैसला लेने में सक्छम हो जाएं, साथ ही नुकसान का जोक्विम उठाने के लिए मानसिक तोर पर तयार हो जाएं, तभी शेयर बाजार में पैसे लगा करके पैसा कमाने की बार सोचें. तो आप समझ गए होंगे कि पैसा लगा करके पैसा कमाने की जगह है शेयर बाजार वैसे तो कमाई कोई भी कर सकता है लेकिन जिसके पास जानकारी होती है जो शेयर बाजार में क्या करना है क्या नहीं करना है बेहतर तरीके से जानता है वैसे निवेसको को शेयर बाजार से कम जोखिम पर जदा मुनाफ़ा कमाने की उमीद अधीक रहती है कई बार कुछ रिवेसक या ट्रेडर किसी कमपनी की उस कमपनी की किम्मत को प्रभावित करने वाली आप प्रकासित ख़बर या जानकारी के जगिये मुनाफ़ा कमाते हैं दरसल इस काम को insider trading कहा जाता है और ऐसी trading करने वाले को insider trader कहा जाता है insider trading को हिंदी में बेदिया कारोबार करते हैं और insider trader को बेदिया कारोबारी कहा जाता है insider trading गया कानूनी है क्योंकि इससे सभी को समान मौके के प्राकिर्टिक नियम का उनंगन होता है तो अगर आप share बाजार के किसी ऐसे निवेसक या trader को जानते हैं जिसने किसी कमपणी की उस कमपणी के किमत को प्रभावित करने वाली अप्रकासित खबर या जानकारी के जरिये मुनाफ़ा कमाया है तो आपके लिए करोणों का इनाम पाने का मौका है चलिए अब पूरी खबर बिश्तार से बताते हैं आपको दरसल मार्केट रेवुलेटर भारतिय प्रतिभूती एवं बीनी में बोड यानि सेवी ने भेदिया कारोबार निसेध नियम के तहट सुचना देने वालों को अब अधीक से अधीक 10 करोण रूपय का इनाम देगा पहले यह इनाम रासी अधीक से अधीक एक करोड रूप के थी यानि आपके पास 10 करोड कमाने का मौका है और आपको सिर्फ करना क्या है तो इंसाइडर ट्रेडर का नाम बताना है सेवी को 29 जून 2021 को सेवी के निदेशक मंडल के बैठक में इनाम रासी एक करोड से बढ़ा करके 10 करोड करने की मंजूरी दी गई बैठक में सेवी भेदिया कारोबाद निसेध नियमन 2015 में 600 धनों को मंजूरी देते हुए सुचना देने वाले ब्यक्ति के लिए अधितम इनाम रासी एक करोड रूपे से बढ़ा करके 10 करोड रूपे कर दी गई है यानि आप 10 करोड रूपे तक इनाम पा सकते हैं सिर्फ एक सुचना दे करके सेवी ने कहा है कि यदि कुल इनामी रासी 1 करोड रूपय से कम या इसके बरावर है तो सेवी द्रौरा इनाम अंतिम आधेस जारी होने के बाद दिया जाएगा बयान में कहा गया है कि यदि सुचना देने वाले ब्यक्ति को इनाम की राशी 1 करोड रूपय से अधिक है तो सेवी दोरा अंतिमादेस जारी होने के बाद एक करोड रूत्य का अंतिरिम इनाम दिया जा सकता है। आपको बचा दो कि जो नियामक है यानि इसे भी वो शेयर वाजार में भेदिया कारोबार गतिविरियों पर अंकुस लगाने के लिए लगातार अपने परियासों को बढ़ा रहा है। तो भेदिया कारोबार क्या होता है यानि इंसाइडर ट्रेडिंग क्या होता है जब किसी कमपणी के मैनेजमेंट से जुड़ा कोई आदमी उसकी अंदरूनी जानकारी होने के आधार पर उसके शेयर खरीद कर या बेज कर गलत धंग से मुनाफ़ा कमाता है तो इसे करनिक ना होने वाले मुल्य संब्यदंशिल जानकारी का दुरूपयों करके शेयर बाजार में अवैध कमाई करने वाले लोगों के खिलाफ सक्त करवाई की जाती है असल में कमपणीयों के शिर्ष प्रबंधन को यह जानकारी रहती है कि आगे कमपणी ऐसा क्या कडम उठा जाने जा रही है कि उसके शेयरों में भारी बढ़त या भारी किरावट आ सकती है अगर इस जानकारी के आधार पर ऐसे किसी व्यक्ति ने जानकारी पब्लिक होने से पहले ही शेयरों की खरीद फरोक्त कर मुनाफ़ा बना लिया है तो यह इंसाइडर ट्रेडिंग अभी हाली में दिगज आईटी कंपनी इनफोर्सीस के दो करमचारियों पर इंसाइडर ट्रेडिंग करने का आरोप लगा है इसके अलावा कि शूर यानि पर 10 मार्च से 20 अप्रेल 2017 की अबदी में इंसाइडर ट्रेडिंग कारोबार का आरोप था नब्बे के दसक में सेवी को देंगे तो 10 क्रोर रूपे तक इनाम पाने का आपके पास नुमाओ का रहेगा तो चलिए अब आप जानना चाहते होंगे कि किसी इंसाइडर ट्रेडर की जानकारी किसको और कैसे देना है यानि उसके बारे में सिकायत कैसे करने है तो इसके लिए आपको सेवी की स सिकायत दर्ज कराने के लिए उसके पोर्टल पर आपको रेजिस्टर करना हुआ यानि यूजरनेम पासबट बनाना हुआ तो असकोर्स की जो वेब साइट है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दीया हुआ है यूजरनेम और पासबट बनाने के साथ ही आपको अपन नमबर है 18-0-0-2-6-7-5-7-5 यानि इस नमबर पर भी आप संपर्प कर सकते हैं आपको बता दू कि सेवी कानून 1902 में के तहट इंसाइडर ट्रेडिंग या भेदिया कारोबार क्राइम है सेवी ने भेदिया कारोबार के बारे में सुचना देने वाले विंसल ब्रोहर्स और इंसाइडर ट्रेडर की जानकारी देनी है वो भी घर बैठे ही तो बी यूर मनी मनेजर में आज इतना ही नमस्कार हुआ है हुआ है